तुमने बहुत सारी आत्माओं से बात की होगी, लेकिन मंजुलिका की आत्मा सबसे अलग है। जी हाँ, bhool bhulaiyaa की हवेली में एक बार फिर से लौट आई है मंजुलिका। लेकिन क्या इस बार मंजुलिका डरा पाती है या फिर नहीं डरा पाती है? क्या उसका खौफ बरकरार है? ये सब हम जानेंगे आज के अपने इस रिव्यू में। हेलो, मेरा नाम है प्रियंका और मैंने देखी Kartik Aaryan, Kiara Advani, Tabu starrer Bhool Bhulaiyaa 2। Horror और कॉमेडी वाली जो फिल्म है ना, वो कैसी है? क्या इस फिल्म का साल 2007 में आई Akshay Kumar VidyaBalan की bhool bhulaiyaa से कोई लेना देना है या फिर नहीं है? और क्या आपको bhool bhulaiyaa 2 सिनेमा हॉल में जाकर देखनी चाहिए या फिर नहीं देखनी चाहिए? चलिए फटाफट हम जान लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फिल्म की कहानी से। फिल्म की कहानी शुरू होती है रूहान रंधावा यानी kartik aaryan और रीत यानी अपनी kiara advani से। दोनों की एक्सीडेंटल दोस्ती हो जाती है, जहां एक तरफ रूहान एकदम मस्त मौला और ट्रैवलर है, तो वहीं दूसरी ओर रीत अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए मनाली गई होती है। अब रीत की पढ़ाई पूरी हो गई है, वो घर जाकर अब उसकी शादी की तैयारियां शुरू हो रही है। लेकिन इसी सबके बीच में मनाली में रूहान से मिली रीत उसके कहने पर अपनी बस को मिस कर देती है, जो आगे जाकर खाई में गिर जाती है। ऐसे में रीत के परिवार वालों को लगता है कि रीत की मौत हो चुकी है, लेकिन अपनी खबर को बताने के लिए कि वो जिंदा है, अपनी सलामती की खबर देने के लिए रीत जब अपने घर पर कॉल करती है तो उसे पता चलता है कि उसकी अपनी बहन का ही अफेयर चल रहा है उसके मंगेतर के साथ। ऐसे में रीत अपनी मौत की अफवाह को ना बनाए रखने का ही फैसला करती है। रीत की मदद करने के लिए रूहान उसके साथ राजस्थान चला जाता है और वहां पर रूहान सबको यकीन दिलाता है कि उसे भूत प्रेत आत्माओं से वो बात कर सकता है, उसे नजर आती है, जिसके बाद गांव के सारे लोग उसे रूह बाबा कहना शुरू कर देते हैं। लेकिन एक दिन इन सारी करतूतों के बीच उसको पता चलता है कि हवेली के एक कमरे में मंजुलिका की आत्मा को पिछले 18 साल से कैद करके रखा गया है। और फिर एक ऐसी सिचुएशन आती है जब मंजुलिका की आत्मा बाहर आ जाती है और फिर कई सारे ट्विस्ट और टर्न्स और बहुत अलग-अलग सस्पेंस के साथ फिल्म आपको थ्रिलर जर्नी पर लेकर जाती है। अब वो आत्मा कौन है, आगे कहानी में क्या होगा, मंजुलिका की आत्मा आगे लोगों को कितना परेशान करेगी, ये सब जानने के लिए आपको थिएटर जरूर जाना पड़ेगा। वैसे कहानी जो है ना वो ठीक ठाक है, ऐसा कुछ बहुत नयापन नहीं है कि आपने पहले कभी ना सुना होगा या फिर आपने पहले कभी देखी ही नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हाँ, फिल्म जो है वो एक अच्छी एंटरटेनमेंट फिल्म है, वन टाइम वॉच है। फिल्म के कॉमिक टाइमिंग जो है वो अच्छे हैं, लेकिन हाँ, फिल्म को आप पहले पार्ट से कंपेयर मत करना। अब बात करते हैं सबकी एक्टिंग की, सबकी एक्टिंग कैसी है। तो सबसे पहले इस लिस्ट में आता है रूह बाबा बने kartik aaryan का नाम। देखो यार, kartik aaryan ने ना इस फिल्म में अच्छा खासा काम किया है, अपने रोल को जस्टिफाई किया है, मतलब उनको देख के ना मजा आ रहा है फिल्म में। लेकिन जो Akshay Kumar वाली bhool bhulaiyaa में बात थी, जो टाइमिंग थी, जो मैजिक था ना, वो कहीं ना कहीं आप bhool bhulaiyaa 2 में मिस करोगे।
काफी हद तक फिल्म bhool bhulaiyaa 2 में जो कामयाब रहे kartik aaryan है ना, उनके करियर के पायदान में ये फिल्म उनको नई सीढ़ी में लेकर जरूर जा सकती है। लेकिन अब ऐसा लगता है कि kartik aaryan को ना कुछ नया एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। स्टार्टिंग से लेकर आज तक वो एक ही रोल को बार-बार वो रिपीटेटिव ना कई बार बोरिंग सा फील भी होता है। वहीं kiara advani की अगर हम बात करते हैं तो ट्रेलर में कियारा को देखकर लगा था कि ओ my God, कुछ अलग करेंगी, कुछ हटकर करेंगी, कैरेक्टर उनका एकदम काफ़ी मतलब लार्जर देन लाइफ होगा। लेकिन फिल्म में ना कहीं ना कहीं उम्मीदें जो हैं वो फेल रह गई। कियारा को इतना स्क्रीन स्पेस या फिर इतना उनके किरदार पे ना ज़्यादा स्कोप नहीं था। लेकिन फिल्म में सबसे बड़ा सरप्राइजिंग एलिमेंट थी Tabu. जी हाँ, Tabu की एक्टिंग शानदार थी, Tabu की एक्टिंग ऑन पॉइंट है। फिल्म में जिस तरीके से ट्विस्ट एंड टर्न आते हैं ना Tabu के साथ, जो उनका कैरेक्टर पूरा प्ले हो रहा है ना, उसे देख के लगता है कि Tabu अपने सरप्राइजिंग एलिमेंट से साबित कर देती है कि आज की भी जो एक्ट्रेसेस है ना वो Tabu के सामने फीकी ही है। छोटा पंडित बने राजपाल यादव, उन्हें कैसे भूल सकते हैं, वो आउटस्टैंडिंग है। लेकिन कई जगह पर उन्हें देखकर ना आपको पुरानी वाली bhool bhulaiyaa की याद जरूर आने वाली है। पहले फ्रेम से लेकर आखिरी फ्रेम तक आप उन्हें देखकर ना बस हंसने ही वाले हो। पहली वाली फिल्म में वो लाल लाल पेंट में थे और इस बारे में उनके फेस पे व्हाइट व्हाइट पेंट है। अब बात ज्योतिष बने संजय मिश्रा की, उनकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। यानी कि राजपाल यादव और संजय मिश्रा दोनों ही कॉमिक टाइमिंग्स आउटस्टैंडिंग है, दोनों ने शानदार काम किया है। वैसे अगर फिल्म के गानों की बात करें तो फिल्म के सारे गाने ऑलरेडी चार्ट बस्टर पर टॉप पर चल रहे हैं और टाइटल ट्रैक तो ऑलरेडी हर जगह काफी ज्यादा पसंद किया ही जा रहा है। कॉमेडी फिल्म मेकिंग के बादशाह कहे जाने वाले AneesBazmi ने पहली बार Horror Comedy जॉनर में ट्राई करा है एंड ऐसा लगता है कि उनका फर्स्ट ट्राई ना काफी हद तक सफल साबित रहा है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि फिल्म में कोई कमियां ही नहीं है, फिल्म एकदम आउटस्टैंडिंग है। फिल्म में बहुत सारे फ्लॉज है, लेकिन जिस तरीके से आप फिल्म को देखोगे ना, आप उस कहानी में डूब जाओगे, तो जो कमियां है ना वो आप उन पे इग्नोर ही कर डालोगे। वेल, अगर फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो वो काफी हद तक शानदार है, क्योंकि जिस तरीके से हवेली के वाइड एंगल शॉट्स दिखाए गए हैं या फिर कमरे का छोटे से छोटा कोना जिस खूबसूरती के साथ उस एंगल को फिल्माया गया है ना, वो यकीनन bhool bhulaiyaa 2 को और ज्यादा शानदार दिखाती है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर स्टोरी में एनर्जी डालता है। वेल, फिल्म का फर्स्ट हाफ काफी अच्छा था, कहानी को सही ढंग से दिखाया जा रहा था, आप हर एक कैरेक्टर को अच्छे से फ्रेम वाइज फ्रेम दिखा रहे थे। लेकिन जैसे ही फिल्म का सेकंड पार्ट आता है ना तो वो थोड़ा थोड़ा सा स्लो हो जाता है। कई जगह पे आपको लगता है कि यार हंसी नहीं आ रही, मजा नहीं आ रहा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप बोर हो जाओगे या फिर आप ये कहोगे कि यार क्या चल रहा है इसे बंद करो, ऐसा कहीं पे भी नहीं होगा, mark my words. Overall film entertaining है, it's a must watch film. Horror भी है, कॉमेडी भी है और फिल्म में मसाला भी है।
और सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि आप अपनी एंटायर फैमिली के साथ जाके फिल्म देख सकते हैं, यानी बच्चे से लेके बड़े बुजुर्ग तक सब मिलकर इस फिल्म को जाकर आप देख सकते हैं। बस हाँ, एक चीज करना, Akshay Kumar और विद्या बालन की BhoolBhulaiyaa से KartikAaryan और kiara advani की BhoolBhulaiyaa 2 को कंपेयर बिल्कुल भी मत करना। सो माय फाइनल वर्डिक्ट, क्या आपको फिल्म देखनी चाहिए या फिर आपको फिल्म नहीं देखनी चाहिए? तो देखो बॉस, अगर आप खाली हो, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जाना चाहते हो, एक अच्छा खासा मसाला और कॉमेडी और कुछ Horror का तड़का देखना चाहते हो, तो ये फिल्म आपको कतई निराश नहीं करेगी, आप जाके देख सकते हो। मैं इस फिल्म को दूंगी 5 में से 3 स्टार। बाकी आप अगर फिल्म देखकर आ गए हैं तो जो भी आपके व्यूज हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वेल, ये तो हो गई फिल्म के रिव्यू की बात, लेकिन क्या आपको पता है एक बार ऐसा हुआ था जब KartikAaryan को लगा था उनके कमरे में कोई भूत है, उन्हें पैरानॉर्मल एक्टिविटी फील हुई थी और AneesBazmi ने किस फिल्म के लिए KartikAaryan और kiara advani को ही साइन क्यों किया, ये सब जानना चाहते हो तो उसके लिए हमने EXCLUSIVE इस फिल्म की स्टार कास्ट यानी kiara advani, Kartik Aaryan और डायरेक्टर AneesBazmi से खास EXCLUSIVE interview में बातचीत की थी, वो भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। तो इस रिव्यू के बाद फटाफट जाके वो वाला इंटरव्यू जरूर देखना और बताना आपको कैसा लगा।